Hindi Foodzone channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। यहाँ पर आपको बहुत ही आसान रेसिपीज़ मिलेंगी, वो भी हिंदी में। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और चलिए चलते हैं हम फटाफट आज की रेसिपी देख लेते हैं।
जब भी हम डाइटिंग करना चाहते हैं, वेट लॉस करना चाहते हैं दोस्तों, तो सबसे पहले नाम आता है कि क्या खाएंगे, oats खाएंगे। लेकिन oats किसी को पसंद नहीं होता है खाना। तो आज मैं oats को इस तरीके से बनाऊंगी, वो भी बहुत ही हेल्दी तरीके से, बेहद कम तेल में, कि आप पास्ता और चाउमीन और नूडल्स खाना बिल्कुल भूल जाएंगे। आपको दिखने में ही यमी लग रहा होगा। यहाँ पर मैंने लिया है आधा कटोरी, 100 ग्राम से थोड़ा सा कम oats है। ये सादा oats है, कोई फ्लेवर वाला oats नहीं है। और साथ ही साथ कुछ मैंने सब्जियाँ और काजू लिया हुआ है यहाँ पर। तो सब्जियाँ आपके पास जो उपलब्ध हो, मैंने गाजर, शिमला मिर्च ये सब बारीक काट करके और बीन्स वगैरह लिया हुआ है। साथ ही साथ हरी मिर्च भी थोड़ी सी ली है। अब एक कढ़ाई में हम इसे बनाएंगे। तो सबसे पहले हम इसे आधा चम्मच तेल में oats को भून लेंगे। मैंने यहाँ पर तेल सिर्फ आधा टेबलस्पून लिया है, यानी कि साढ़े सात एम एल सरसों का तेल लिया हुआ है। आप इसे ऑलिव ऑयल में भी बना सकते हैं। धीमी आंच में इसे भूनना है, जैसे हम सूजी वगैरह भूनते हैं बिल्कुल वैसे ही भूनना है। भूनने से oats यहाँ पर क्रंची हो जाएगा, इसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छे से उभर कर आएगा। जब ये बनेगा तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर करेगा। oats भुन गया है तो इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं आगे के यूज़ के लिए। कढ़ाई खाली हो गई है, वापस से हम इसमें ऑयल डालेंगे। सरसों का तेल है आधा टेबलस्पून, फिर से मैंने यहाँ पर तेल डाल दिया है। तो टोटल हमने यहाँ पर 15 एम एल तेल का इस्तेमाल किया हुआ है, इससे ज़्यादा हम बिल्कुल नहीं करेंगे। और दो लोगों के लिए हम नाश्ता बना रहे हैं। तेल अच्छी तरह से जब गर्म हो जाएगा तो हम यहाँ पर डाल देंगे करी पत्ता, ताज़ा करी पत्ता डालिए। साथ ही साथ एक छोटी चम्मच उड़द की दाल, धुली हुई उड़द की दाल है ये, छिलके वाली नहीं है। और एक छोटी चम्मच मैंने चना दाल डाला है, आधा चम्मच मैंने यहाँ पर राई डाली है यानी काली सरसों, आधा छोटी चम्मच मैंने यहाँ पर जीरा लिया हुआ है, जीरा डाल दिया है। और यहाँ 8 से 10 मैंने काजू ले लिए हैं। काजू डालेंगे तो बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा, नहीं है तो मत डालिए। इसके साथ ही साथ थोड़ा सा अदरक डाल दिया है मैंने लास्ट में, बारीक कटा हुआ आधा चम्मच के लगभग। धीमी आंच पर सारी चीज़ों को हमें भून लेना है। इसके बाद में जब तड़का हमारा अच्छी तरह से पक जाएगा तो हम इसमें हरी मिर्च डाल देंगे तीखेपन के लिए। हरी मिर्च का ही इस्तेमाल करिए, लाल मिर्च पाउडर काफ़ी नुकसानदायक होता है, इसलिए हम यहाँ पर बढ़िया फ्रेशनेस भी आएगी और करी पत्ते भी हमारी डिश को फ्रेशनेस देंगे। एकदम बारीक चॉप किया हुआ गाजर डाल देंगे। आप यहाँ पर प्याज भी डाल सकते हैं अगर आपके पास सब्जियाँ कम हैं। वैसे मैं सजेस्ट करूँगी कि आप गाजर, शिमला मिर्च और बीन्स वगैरह हमेशा ही थोड़ी-थोड़ी अपने किचन में यानी अपने फ्रिज में रखें, बहुत काम की होती हैं, बहुत हेल्दी होती हैं और आप किसी भी सिंपल सी चीज़ को बहुत ही हेल्दी और बहुत ही tasty twist दे सकते हैं। अच्छी तरह से भून लिया है, बहुत ज़्यादा नहीं चलाना है इन सब्जियों को। बाद में मैंने शिमला मिर्च डाला है, शिमला मिर्च थोड़ा सॉफ्ट होता है इसलिए सबसे लास्ट में डालना है, बारीक कटा हुआ। और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर मटर डाल दिया है।
तो जो भी सब्जियां अवेलेबल हैं वो आप यहाँ पर डाल लीजिए। अच्छी तरह से इन्हें मीडियम फ्लेम पर भून लीजिए, ज़्यादा मत भूनिए, थोड़ा क्रंच रहना चाहिए क्योंकि सारी सब्जियां ऐसी हैं जिन्हें कच्चा खाया जा सकता है। थोड़ा सा ज़रूरत के हिसाब से यहाँ पर नमक डाल लिया है। पहले आप कम ही नमक डालें क्योंकि अभी हमें सब्जियों को जलने से बचाना है। अब सब्जियाँ और सारी चीज़ें काफ़ी अच्छी तरह से भुन गई हैं। तो ये जो मैजिक मसाला होता है ना, जो आप नूडल्स वगैरह में डाल के खाते हैं, इसे डाल देना है। बिल्कुल थोड़ा सा डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं, एक चौथाई चम्मच कि इसका हल्का सा फ्लेवर आए और ओवर पावर ना करे ये फ्लेवर। इसके बाद हम इसमें तुरंत डाल देंगे जो हमने रोस्ट करके रखा हुआ था oats. oats को आप ड्राई रोस्ट भी कर सकते हैं, एक्चुअली बिना तेल के भी कर सकते हैं। अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे धीमी आंच में और एकदम लास्ट में हम इसमें आंच बढ़ाएंगे और पानी डालेंगे। तो पानी यहाँ पर मैंने लिया हुआ है ढाई सौ एम एल के लगभग। जितना आप oats ले रहे हैं उसका ढाई गुना आप पानी ले सकते हैं, उससे ज़्यादा ना लें, उससे कम ना लें। हम यहाँ पर बनाएंगे बिल्कुल खिला खिला oats का उपमा। ज़्यादातर oats की आपने दलिया खाई होगी, वेज दलिया जो एकदम खिचड़ी की तरह होती है, लेकिन हम यहाँ पर एकदम खिला हुआ उपमा बना देंगे, बनाएंगे। तो देखिए फ्लेम को हाई ही रखना है जिससे कि पानी जल्दी से सूख जाए। धीमी आंच पर अगर पकाएंगे तो oats जो है वो बहुत ज़्यादा अंदर से गल जाएगा और एक दूसरे से चिपक जाएगा और ये बिल्कुल भात बन जाएगा, जो कि हमें नहीं चाहिए। इसलिए हाई फ्लेम पर पहले हमें इसका सारा मॉइस्चर सुखा देना है। oats बहुत ही जल्दी पकता है, जैसे आपके नूडल्स पकते हैं बिल्कुल वैसे ही oats भी बहुत जल्दी पक जाते हैं। तो फ्लेम को अभी भी मैंने हाई किया हुआ है और थोड़ा-थोड़ा मैं मिक्स कर रही हूँ हल्के हाथों से। अभी भी इसमें काफ़ी नमी है, देख रहे होंगे आप, यानी कि काफ़ी मॉइस्चर है, थोड़ा पिचपिचा लग रहा है, अभी भी सेंटर में इकट्ठा हो रहा है। तेज़ करने से क्या होता है, oats थोड़ा सा कच्चा रह जाता है और पानी जल्दी सूख जाता है और बाकी के oats को जो कसर रहती है पकने की उसे हम भाप से पकाते हैं। तो अब देखिए गैस को मैंने बंद कर दिया है क्योंकि मॉइस्चर पूरी तरह से सूख चुका है और oats नीचे थोड़ा-थोड़ा लगने लगा था। तो कवर कर दिया है ढक्कन से मैंने तीन से चार मिनट के लिए। तीन से चार मिनट बाद जब आप खोलेंगे तो देखेंगे कि आपका जो oats है वो पूरी तरह से पक चुका है। इसके साथ ही साथ ये थोड़ा हार्ड हो जाएगा, लेकिन अभी ये बेहद गर्म है क्योंकि ये गरम-गरम ही बंद कर दिया गया था, बहुत सारी भाप इसमें भरी हुई थी। मैं आपको प्लेट में निकाल करके दिखाती हूँ। अभी भी ये बहुत गर्म है क्योंकि मैं तुरंत ही सर्व कर रही हूँ। आप इसे थोड़ा ठंडा करके ही खाएंगे। जब आप पाँच मिनट बाद खाएंगे तब आप बताइएगा और वीडियो में कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आप ये वीडियो कैसी लगी, और अगर आपने ट्राई किया है घर पर तो ज़रूर हमें फीडबैक अपना शेयर करें। काजू डालने की वजह से इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, तो आप काजू ज़रूर डालिए और काजू को धीमी आंच पर भूनिए। अब देखिए ये oats कहीं से भी लग रहा है कि अच्छा नहीं होगा, इसमें इतने सारे फ्लेवर हैं, हमने तड़का में इतना कुछ डाला था, बहुत ही कमाल के फ्लेवर हैं, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी तरह की अच्छी सी रेसिपीज़ के लिए, और वीडियो शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ में।